हलो फ्रेंड्स मेरा नाम है सचिन और आपका स्वागत है अमारे इस यूटूच चैनल सचिन वॉलिवोड में आज हम बात करते हैं वुपासा बासू के बारे में उनके बारे में बात करने से पहले अगर आप हमारे चैनल परना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को सेर भी करें विपासा बासू फिलहाल फिल्मों से दूर है उन्हें आखरी बार साल 2015 में आई फिल्म अलोन में देखा गया था हलांकि दो साल पहले वावेब स्रीज डेंजर में जरूर देखी थी 43 साल की इस आक्टर्व में इतने सालों से दूर रहने की वज़ा का अब खुलासा किया है साथ ही उन्होंने अपने कमबैक को लेकर भी बात की है एक इंटरों में वह वो ली कि मैं कुछ सालों से काम को लेकर कुछ आलसी थी लेकिन 2022 में मैं उम्मीद करती हूँ कि चल्द ही कोई अनॉस्मेंट करूं उनका कहना है कि COVID-19 ने उनकी प्लानिंग पर पानी फिर दिया था उनके मुतावित मुझे नहीं पता था कि दुनिया किस ओर जा रही है कोरोना वाइरस ने सभी को घर पर रहने को मजबूर कर दिया था उस वक्त सब अन्ट्रेक्टेबल था ऐसा हमने कभी नहीं देखा था मैं कई इमोशन से गुचरी है और फिर मैंने एक एक दिन को चीजा शुरू किया सिंपल चीजों को अपने पार्टनर हस्पेंड यानि एक्टर करन सी गुरूवर के साथ एंज्वाई किया साल 2021 कुछ उमिद लेकर आया है और चीज़ें बदल गई है